Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम आपके chapter का लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे जो है global warming. Global warming इस टॉपिक को समझो अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि क्लास सिक्स्थ से class 11th में आ गए हो, अभी तक पढ़ रहे हो आप global warming. जो सिक्स्थ में पढ़ा था वो आज इलेवेंथ में फिर पढ़ रहे हो, और ये तय है कि आप ट्वेल्थ में भी इसे पढ़ोगे। तो अब जब इतनी बार रिपीट हुआ तो उससे आपको समझ में आया होगा कि ये टॉपिक की सिग्निफिकेंस कितनी ज्यादा है, कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अब देखिए इस टॉपिक को हम पढ़ेंगे, लेकिन जो क्लास सिक्स्थ में आपने पढ़ा था कि सर टेम्परेचर बढ़ता है, बर्फ पिघल जाती है, समुद्र में पानी बढ़ जाता है, उससे कुछ अलग पढ़ेंगे, कुछ आगे पढ़ेंगे। global warming को सिर्फ यहीं तक सीमित मत रखना, ठीक है। तो this is going to be our topic. इसे हम पूरी तरह से क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में, आज के इस डिस्कशन में। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको आपके सिलेबस के सारे चैप्टर्स, सिर्फ एक chapter या दो chapter नहीं, कंप्लीट सिलेबस वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप इन वीडियोस को हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हो और इन वीडियोस को आप वेबसाइट पर भी देख सकते हो। देखिए टॉपिक को अगर समझते हैं, स्टेटमेंट क्या है, ओपनिंग स्टेटमेंट हमारा, change is the law of nature. परिवर्तन संसार का नियम है, परिवर्तन प्रकृति का एक नियम है, इस तरह से आपने सुना होगा। ये स्टेटमेंट यहां पे फिर लिखा भी है, change is the law of nature. अब जब हर चीज में बदलाव आता है, बदलाव कैसे आता है? आज से चार साल पहले आप कुछ और थे, छोटे थे थोड़े, चार साल बाद कुछ और होने वाले हैं, ठीक है, पूरी तरह से अडल्ट हो जाओगे, मैच्योर हो जाओगे। तो क्या है, बदलाव तो आ रहा है, आप में बदलाव आता है जिस तरह से उस तरह से प्रकृति में बदलाव आता है। हर चीज में, आप जिस गली में रहते हैं उस गली में भी बदलाव आ रहा है, कहीं मकान बन रहे हैं, कहीं मकान टूट रहे हैं, कहीं किसी ने पेंट दूसरा करवा लिया है। तो मतलब आप देखोगे चारों तरफ क्या है, सोसाइटी जो है, नेचर जो है, ठीक है, ये जो अर्थ है ये स्टेबल नहीं है, इसमें बदलाव आता रहता है। अब जब बदलाव आता रहता है तो no doubt therefore we have witnessed climate change also. हमने Climate में भी बदलाव देखा, चेंज देखा हमने, इसमें भी आ, आ, क्या कह सकते हैं कि आपने आ, चेंजेस ऑब्जर्व किए होंगे, फील किए होंगे, ठीक है। Climate भी बदलता है, वेदर भी बदलता है, हमेशा गर्मी नहीं रहती, हमेशा विंटर्स भी नहीं रहते, हमेशा बारिश भी नहीं रहती है, चेंज होता रहता है, एक साइकिल चलता रहता है, ठीक है। इस चीज से एग्री करते हो आप? मैं भी एग्री करता हूं, आप भी एग्री करोगे, मुझे पता है। तो अब देखो क्या है, अब जब चेंज होना तय है तो a number of geological evidences suggest that once upon a time large part of earth was under ice cover. अब ये आपने आपकी जो पहली बुक है, ठीक है, उसमें आपने पढ़ा होगा, डिस्कस chapter टू में समझा होगा क्या कि जियोलॉजिकल स्केल पे अगर आप देखोगे अर्थ को तो हम क्या है, हम गैस के एक गोले थे पूरी तरह से। वो गैस का एक गोला क्या बनता है, सॉलिड मास बनता है, उस पर बर्फ भी जमती है, बर्फ पिघलती भी है, ओशियन भी बनते हैं, दुनिया भर के धतक्रम होते हैं, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि बहुत सारे जियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं जो ये सपोर्ट करते हैं कि एक समय पहले क्या था, earth was under ice cover, we we were the earth was totally covered under the ice. और हम इस तरह से क्या थे, uh, देखोगे तो uh, जानवरों की स्किन वगैरह पहन के घुमा करते थे हम। लेकिन आज वैसे नहीं है ना, ह्यूमन बींग्स को अगर आप देखोगे तो क्या है, आइस एज के टाइम पीरियड में कैसे हुआ करे होंगे, तो जब वो अलग स्पीसीज थे और आज एक अलग स्पीसीज है, तो बदलाव आया। Change is the law of nature. अब लेकिन आप देखोगे तो उस आइस एज के टाइम पे जितना जो एटमॉस्फेयर, जो Climate रहा होगा अर्थ का, एकदम ठंडा पूरा, और आज जो एटमॉस्फेयर है अर्थ का उसमें कितना फर्क है, दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। जमीन आसमान का फर्क है दोनों में। तो ये जो जमीन आसमान का फर्क हुआ है ना, तो ये कहीं ना कहीं क्या हुआ है, आप देखोगे अर्थ क्या हुआ हमारा, गर्म हुआ है, global warming. अब यहां पे क्या है, थोड़ा सा कंसेप्ट से आप इंट्रोड्यूस हुए कि हाँ अर्थ का टेम्परेचर तो बड़ा है सर, आप सही बोल रहे हो, क्यों? क्योंकि हमने ये पढ़ा है कि एक समय पे क्या था, earth was under the ice cover, पूरी तरह से हम बर्फ के नीचे ढके हुए थे, और आज वो बर्फ दिखती नहीं है, कुछ हिमालयाज पे, पोल्स पे ही दिखेगी, बाकी major part of the earth is not under the ice cover in today's case, ठीक है। आज के समय में क्या है कि एक मेजर पार्ट जो आइस कवर के अंडर नहीं है। उल्टा देखेंगे क्या है कि अब धीरे धीरे अर्थ किस ओर जा रहा है, गर्मी की ओर जा रहा है, गर्म होते जा रहा है, जितने आइस है वो भी मेल्ट हो रहे हैं, global warming का यही तो इफेक्ट हो रहा है एक, ठीक है। लेकिन यहीं तक सीमित मत रखना, आगे डिस्कस करेंगे और। तो अब इस पूरी कहानी को रिलेट कर पाए हो ना आप कि change is the law of nature, no doubt, और उसी के चलते आप क्या देख रहे हो कि बदलाव आया है, बदलाव उस स्तर पे आया कि आज हमें चिंता होने लगी भैया बदलाव को रोको। क्यों? क्योंकि इसी तरह से अगर गर्मी बढ़ती रही, इसी तरह से गर्मी बढ़ती रही तो आज जो प्रकृति देख रहे हो आप वो शायद रहने लायक ही ना रह जाए। तो इस सेंस में क्या है, change is the law of nature and we have over the period of time observed it, ठीक है, फेल्ट it. अब देखो आगे क्या है, आगे ये चीज बताते हैं कि global warming अगर हो रही है तो उसके पीछे कारण क्या है। बदलाव आ रहा है प्रकृति में, टेम्परेचर जो है अर्थ का रिलेटिव जो टेम्परेचर है वो क्या होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। उस चीज को हम कैसे कॉइन कर रहे हैं, उस चीज को हम कॉइन कर रहे हैं global warming के नाम से। तो global warming है क्या चीज? Besides the natural causes, human activities such as uh, large scale industrialization and presence of polluting gas in the atmosphere are also important factors responsible for global warming. ठीक है, तो global warming के लिए कारण क्या क्या है, what are the reasons for global warming? तो देखो नो डाउट नेचुरल कॉजेज हैं कि over the period of time क्या हो गया कि अर्थ का एटमॉस्फेयर बन गया, ज्यादा सोलर इंसुलेशंस को uh, उसने एब्जॉर्ब कर लिया, तो क्या होने लगा कि जो अर्थ का आइस एज के टाइम पे टेम्परेचर था उसके अपेक्षा में आज टेम्परेचर क्या हो गया है, बढ़ गया है। तो वो तो नेचुरल कॉजेज है, ठीक है, नेचुरली क्या हो रहा है, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है, वो ठीक है। लेकिन उसके अलावा क्या है, हम लोग जो है ना प्राउड ह्यूमंस जो है हम लोग, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम वो प्रेशर मतलब जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको और धक्का दे रहे हैं कि हाँ और तेजी से बढ़ो। कैसे? तो besides the natural causes, human activities such as large scale industrialization, खूब इंडस्ट्रीज बना दी, वो इंडस्ट्रीज क्या कर रही है अब, अब वो इंडस्ट्रीज हार्मफुल गैसेस एमिट कर रही हैं, ठीक है। तो ये जो पॉल्यूटिंग गैसेस हैं ये क्या कर रही है, ये सोलर इंसुलेशन को और ज्यादा ट्रैप करती है, आगे बताऊंगा मैं आपको। और जब वो ज्यादा ट्रैप करेगी सोलर इंसुलेशन को तो नो डाउट टेम्परेचर बढ़ना है, और जब टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, जब गर्मी बढ़ेगी तो उस गर्मी के चलते global warming की जो प्रोसेस है वो और एसिलरेट होगी और तेजी से global warming होगी। मानते हो इस चीज को? ये हो रहा है, ठीक है। Are also important factors responsible for global warming. Is that clear? यहां तक पॉइंट्स क्लियर रहना चाहिए। अब देखो आपने सुना होगा, जब global warming के बारे में पढ़ते हैं, छोटी क्लासेस में भी आपने पढ़ा है, तो आपने ये भी सुना होगा, ये शब्द कहीं ना कहीं सुना होगा, green house effect. Green house effect जो है वो global warming को और तेजी से बढ़ा रहा है। क्या है सर ग्रीन हाउस इफेक्ट, अभी समझाता हूं, पकड़े रखना शब्द को, ठीक है। तो ये जैसे हमने देख लिया कि नेचुरल कॉजेस के अलावा human activities, industrialisation, polluting gases जो हैं, ये सब कुछ क्या कर रहे हैं, सब मिलके क्या बोल रहे हैं कि global warming को बढ़ाते हैं। चलो, तो these are the reasons for global warming. आगे और क्या देखोगे तो जैसे carbon dioxide produced by human activities is a major source of concern. अब क्या होता है तो हम देखते हैं कि अर्थ का जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है तो एक मेजर सोर्स ऑफ कंसर्न है, क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा ना तो ये बढ़ता कार्बन डाइऑक्साइड क्या करने वाला है, कहीं ना कहीं अर्थ के टेम्परेचर को बढ़ाएगा, ठीक है। तो जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड आ कहां से रही है सर, तो जो फॉसिल फ्यूल्स आप जला रहे हो, पेट्रोल जला रहे हो आप, ठीक है, आप कोल जला रहे हो, तो उससे कार्बन एमिट हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड उससे निकल रही है। फिर क्या है, ये एक रीजन हो गया। कार्बन डाइऑक्साइड अकेली क्या सकते हैं, जिम्मेदार नहीं ठहराओगे आप कि कार्बन डाइऑक्साइड है तो इसी कारण से global warming हो रही है। हम क्या करते हैं, global warming में हमने तीन चार चीजें पकड़ ली है, global warming, carbon dioxide, melting of snow, rise in sea temperature, बस खत्म। इतना नहीं है, इसके अलावा भी ज्यादा है। इसके अलावा क्या ज्यादा है तो देखो, इसके अलावा जैसे गैसेस लाइक मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड, तो ये सारी जो गैसेस हैं दूसरी दूसरी, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन का है आपके डीओ में से निकल के आ रही है, रेफ्रिजरेटर में से निकल के आ रही है, एसी में से निकल के आ रही है, तो ये जो सारी गैसेस हैं ये सब क्या है, सब भाई बहन है, और ये सब मिलके global warming बढ़ा रहे हैं। मतलब ये सारे मिलके क्या कर रहे हैं, ये सारी गैसेस जो है, तो ये सारी गैसेस ग्रीन हाउस इफेक्ट को जन्म देती है। अब देखो ध्यान रखना, ये ये सारी गैसेस को आप क्या कर सकते हो, कार्बन डाइऑक्साइड और ये सारी जो गैसेस हैं ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं। Green house gases green house effect create करती है। क्या होती है ग्रीन हाउस गैसेस, कैसे ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है वो मैं समझाता हूं आपको। तो आप जैसे अगर इन गैसेस को देखोगे ना, तो ये क्या करती है, these gases are better absorber of long wave radiation than carbon dioxide. No doubt carbon dioxide क्या करके रखती है, जो सोलर इंसुलेशन आई है ना उसे ट्रैप कर लेती है, अपने अंदर रोक के रखती है। तो ये सोलर इंसुलेशन को कार्बन डाइऑक्साइड तो रोक रही है, और अभी तक हम कार्बन डाइऑक्साइड को ही कोसते रहते थे हर चीज के लिए, लेकिन ये जो गैसेस है ना, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज्यादा नुकसान करती है global warming में। कैसे? तो ये गैसेस जो है ये क्या करती है, ये ट्रैप करती है लॉन्ग वेव सोलर रेडिएशंस को। कैसे लॉन्ग वेव सोलर रेडिएशन क्या होती है, ये अर्थ है, ठीक है, ये सन है। अब सन से क्या होती है, सोलर इंसुलेशन आती है ना, तो सोलर इंसुलेशन जो आई है, आने के बाद में अर्थ जो रेडिएट करता है, जो वापस स्पेस में चले जाना चाहिए कायदे से, लेकिन जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ठीक है, मीथेन है, ये गैसेस जब एटमॉस्फेयर में है ना, ये एटमॉस्फेयर है मान लो, तो एटमॉस्फेयर में क्या करती है गैसेस, जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है ना, जो रेडिएट होकर वापस जा रही है, तो वो लॉन्ग वेव रेडिएशन के अंदर जितनी भी सोलर इंसुलेशन रेडिएट होकर जो वापस जा रही है उसे अब्सॉर्ब कर लेती है गैसेस। लॉन्ग वेव रेज को एब्जॉर्ब कर लेती है, मतलब क्या है, वो वो रेडिएशन अब क्या है, एटमॉस्फेयर से बाहर नहीं निकल पाई, एटमॉस्फेयर के अंदर ही है। अब जब एटमॉस्फेयर के अंदर ही है तो उसके चलते क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा ही बढ़ेगा फॉर श्योर। टेम्परेचर बढ़ेगा मतलब क्या होने वाला है, global warming होने वाली है। इस चीज का जैसे मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूं कि आपकी जो कार है वो क्या हो गई, आपकी कार आपका अर्थ हो गई है, आपका एटमॉस्फेयर हो गई है। अब उस एटमॉस्फेयर में बाहर से सोलर इंसुलेशन तो आ गई, लेकिन वो सोलर इंसुलेशन एक बार अंदर आने के बाद में जो ग्लास है ना आपका, तो वो ये इन गैसेस का काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है, उसे बाहर नहीं जाने देता है। तो आप देखते हो ना, सब अगर विंडोज वगैरह सब कुछ ग्लास वगैरह ऊपर चढ़ा के बैठ जाओगे आप, और धूप का मतलब गर्मी का समय है और धूप अंदर आ रही है, तो आप अंदर ऐसा लगेगा तंदूर के अंदर बैठे हो अगर ऐसी नहीं चला रहे हो तो। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से वो इफेक्ट क्रिएट करती है ये सारी गैसेस, ये सोलर इंसुलेशन को ट्रैप करके रखती है, ठीक है। अब देखो समझो क्या हो रहा है, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो नटोरियस है एक चीज और के लिए, क्या कि वो ओजोन लेयर डिप्लेशन में भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये हो गया, यहां तक समझ में आ गई कहानी। तो ये सब कुछ हुआ है, ये जो ग्रीन हाउस गैसेस है, जब ये क्या करती है इस तरह से लॉन्ग वेव रेडिएशंस को अब्सॉर्ब कर लेती है तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करती है, जिसके चलते टेम्परेचर जो है वो और ज्यादा बढ़ता है, ठीक है। आप इसका इंपैक्ट समझ लो तो significant increase in the temperature of world, temperature बढ़ेगा, ये ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो और ज्यादा क्या करेगी, गैस सोलर रेडिएशन को अब्सॉर्ब करके रखेगी, जिसके चलते ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट होगा। और ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या क्रिएट करने वाला है, global warming क्रिएट करने वाला है। अब आपको सब सर पैर हाथ समझ में आ गए global warming के क्या हो रहा है, ठीक है। I hope आपको एक इनडेप्थ पर्सपेक्टिव मिला। अब अगर आगे देखें तो आप बोलोगे चलो ठीक है सर, global warming हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो दिक्कत क्या है, ठीक है, हम तो अंदर बैठ जाएंगे ऐसी में, कोई दिक्कत नहीं है। टेम्परेचर बढ़ रहा है तो प्रॉब्लम क्या है, अब प्रॉब्लम क्या है उस चीज को समझो, इसे इतनी छोटी प्रॉब्लम नहीं है ना। Due to global warming polar ice caps and mountain glaciers would melt, ये आपको बचपन से पता है कि हाँ टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो पोलर आइस कैप्स है, ठीक है, पोल्स पे जो आइस कैप्स है, उसके बाद में जो माउंटेन ग्लेशियर्स है, जैसे हिमालय के ऊपर जो माउंटेन्स है, वो पिघलने लगेंगे। अब बोलोगे पिघलने दो, क्या दिक्कत है। अब लेकिन जब वो पिघलेंगे ना तो वो क्या पिघल के पानी बनेंगे, जैसे ये पिघल के पानी बना, अब ये पानी बह के कहां जाएगा, नदी में, नदी का पानी कहां जाएगा, समुद्र में। तो अब इससे दिक्कत क्या होने वाली कि समुद्र में एक, जैसे समुद्र है मान लो, तो समुद्र का ये वाटर लेवल है, ये नॉर्मल वाटर लेवल है, आप बैठे हो बीच पे, आप बीच पे ही बैठे रहोगे, आप उठोगे नहीं, और एकदम से अगर समुद्र में और पानी लाके डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, आप डूब जाओगे, नहीं डूबोगे। क्यों? क्योंकि समुद्र के, ऐसा तो नहीं ना कि समुद्र के अंदर पानी डालते जाओ डालते जाओ तो समुद्र का लेवल नहीं बढ़ेगा। पानी समुद्र तो कितना चाहो, जितना डालोगे उतना ऑब्जर्व क्या कर लेंगे, जितना डालोगे उतना पानी चले जाएगा उसके अंदर, लेकिन वो कहीं ना कहीं तो फैलेगा ना, तो वो कहां पानी फैलना स्टार्ट होगा। तो एक बार जब आप देखोगे कि polar ice caps, mountain glaciers पिघलना स्टार्ट करेंगे and the amount of water in oceans would increase, तो ये पानी फिर कहां आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये एग्जांपल देखो, जीआईएफ है, थोड़ा सा उसको ध्यान से देखना। अभी आप देख रहे हो कि ये ग्रीन एरिया है यहाँ पे, लेकिन अभी जब सी लेवल बढ़ा तो ये ग्रीन ग्रीन एरिया पूरा डूब गया उस तरह से। तो सबसे बड़ा इंपैक्ट जो होने वाला है वो किस पे होगा? आइलैंड्स पे होगा, कोस्टल रीजन्स पे होगा कि global warming के चलते आइस कैप्स मेल्ट करेंगे और वो सी सरफेस एरिया जो है उसका पानी जो है वो क्या होगा, बढ़ेगा और जो कोस्टल रीजन से आइलैंड से वो डूब जाएंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारे इंपैक्ट्स होंगे, जैसे in past 150 years the mean annual surface temperature has increased, no doubt, ठीक है। पिछले डेढ़ सौ सालों में आप देखोगे, ऑब्जर्व करोगे तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का इंपैक्ट ये फील हुआ है कि ये जो गैसेज है इनका प्रपोर्शन भी एटमॉस्फेयर में बढ़ा है और इनका जब प्रपोर्शन बढ़ा है तो टेम्परेचर इन्होंने बढ़ाया है। क्यों? जितनी ज्यादा गैसेज होगी उतनी ज्यादा सोलर रेस को अब्जॉर्ब करेगी। सोलर रेस को अब्जॉर्ब कर लिया मतलब क्या है कि टेम्परेचर नो डाउट बढ़ना है। अब टेम्परेचर बढ़ेगा तो उससे क्या होगा, देखो it is projected that by the year two thousand twenty one hundred, ठीक है, बाय the year 2100 मतलब क्या है, जब ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी खत्म होने वाली रहेगी। आज क्या चल रहा है 2020, आज से 80 साल बाद मैं रहूं ना रहूं, लेकिन आप इस बात को ध्यान रखना क्या कि आज से 80 साल बाद क्या होने वाला है, ग्लोबल टेम्परेचर जो है वो 2 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ना है। ये क्या है, ये तो हमने अपने मन को मतलब कह सकते हैं, ये तो हमने हमारे मन को मनाने के लिए क्या है एक ऐसा फिगर रखा है कि हाँ इतना ही बढ़ेगा, लेकिन अभी 20 सालों में 1 डिग्री सेल्सियस तो बढ़ चुका है, अब बचे 80 साल के लिए 1 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो मन को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब, वो वाली कहानी है यहाँ पे। तो क्या है कि ये टेम्परेचर और ज्यादा बढ़ सकता है। अब जब इतना टेम्परेचर बढ़ेगा तो बर्फ तो पिघल ही रही है, ठीक है, बर्फ तो पिघलती ही रहेगी, लेकिन उसके अलावा भी दूसरे इंपैक्ट क्या होने वाले हैं। देखो सबसे पहले राइज इन सी लेवल, उसके बाद में ग्लेशियर्स वगैरह मेल्ट होंगे, और अगली चीज अगर जैसे आप देखोगे यहाँ पे तो increase in the incidence of annual flooding. अब वो क्या है, समुद्र पूरा ऊपर तक पैक हो चुका है, बहुत ज्यादा उसमें राइज इन सी लेवल देखने को मिला है। समुद्र में पानी क्या हो गया, बहुत बढ़ गया, और उल्टा यहाँ पे एक डेटा दे दिया गया है, according to the current predictions on an average the sea level will rise 48 centimetre by the end of twenty first century. तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जब खत्म होने वाली रहेगी तो लगभग लगभग 48 सेंटीमीटर सी लेवल बढ़ जाएगा। आज जो सी लेवल है उससे 48 सेंटीमीटर, सीधा 48 सेंटीमीटर, आप सोच लो इतने पूरे ओशियन, जो पूरे ओशियन से सातों ओशियन, इनमें इतना पानी बढ़ेगा 48 सेंटीमीटर, तो वो क्या क्या लेके डूबेगा, ठीक है। छोटे मोटे आइलैंड कंट्रीज जो हैं, मालदीव वालदीव, ये तो सब डूब जाएंगे पूरी तरह से। लोग कहां जाएंगे, इनके माइग्रेशन का प्रॉब्लम। जो लोग कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं सुनो मेरी बात को, global warming पे सिर्फ बर्फ मत पिघला के आ जाना, ठीक है, एक कॉम्प्रिहेंसिव आंसर लिखना। जैसे कोस्टल एरिया से लोग माइग्रेट करेंगे, प्रॉब्लम ये आएगी, ठीक है, माइग्रेशन की प्रॉब्लम आएगी। दूसरी चीज क्या होगी, जैसे देखो तो एनुअल फ्लडिंग, मतलब समुद्र का पानी फुल हो गया ना, तो अब वो पानी बारिश का कहां जाएगा, समुद्र में जाने से पहले वो लोगों के घरों में घुसेगा, तो एनुअल फ्लडिंग बढ़ेगी, हर साल फ्लड्स आएंगे। फिर फिर क्या होगा, climate change would promote insect borne diseases like malaria. तो अब क्या होगा कि अब जैसे देख रहे हो, अब एनुअल फ्लडिंग होगी, Climate चेंज होगा, तो नई नई डिसीजेस निकल के आएगी, insect borne diseases, water borne diseases. अब फ्लड्स हो रहे हैं, देखो एक चीज मैं बताता हूं, फ्लड्स जब जब होते हैं ना हेल्थ इश्यूज से ऊपर रिलेटेड, तो वो फ्लड्स अपने साथ ढेरों बीमारियां लेके आते हैं। मेन प्रॉब्लम ये रहती कि वो फ्लड्स आई हैं और वो फ्लड्स सबके घरों में पानी भर के चले गई है। मेन प्रॉब्लम ये रहती कि फ्लड्स के जाने के बाद में जो बीमारियां होने वाली है वो बीमारियां बहुत सारे लोगों को परेशान करके रख देगी। तो उसी तरह से क्या होगा कि Climate चेंज के चलते नए नए इंसेक्ट्स आएंगे, नई नई समस्याएं आएगी, ठीक है। तो insect borne diseases like malaria, malaria, malaria is bound to increase, ठीक है। आगे क्या है, lead to shift in climatic boundaries. अब ये देखो क्लाइमेटिक बाउंड्रीज मतलब क्या है कि आज आप देख रहे हो कि ये इंडिया है, आपको पता है कि सदर्न एरिया में क्या रहता है, मॉडरेट Climate रहता है एक तरह से। नॉर्थ इंडिया में क्या रहने वाला है, नॉर्थ इंडिया में आप देखोगे तो नदर्न प्लेन में कुछ अलग रहेगा, माउंटेन रीजन में कुछ अलग रहेगा। लेकिन जब इस तरह से आप देख रहे हो कि, अ, टेम्परेचर बढ़ गया है, रिलेटिव टेम्परेचर बढ़ गया, तो वो टेम्परेचर के बढ़ने से क्या होगा कि ये जो क्लाइमेटिक बाउंड्रीज है ना, इनमें शिफ्ट होगा। ज्यादा जो एरियाज वेट थे वो और ज्यादा वेट हो जाएंगे, और ज्यादा बारिश होने लगेगी, जो ड्राई थे वो और ज्यादा ड्राई हो जाएंगे। तो Climate चेंज जो होने वाला है, क्लाइमेटिक बाउंड्रीज जो होने वाली है, वो बहुत ज्यादा शिफ्ट होगी, वो बहुत ज्यादा चेंज होने वाली है। फिर अगली चीज क्या देखो तो, अ, lead to the shift in climatic boundaries, agricultural pattern would shift and human population as well as the ecosystem would experience change. ये पॉइंट को ध्यान रखना। देखो दो डिग्री आमतौर पर हम देखेंगे, हाँ सर दो डिग्री में क्या दिक्कत है, लेकिन मछलियां जो है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, बहुत ज्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव होती है। मछलियों के अलावा जैसे आप देखोगे बहुत सारे, अ, स्पीशीज जो होते हैं प्लांट्स के, ये बहुत ज्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं। अब जब ग्लोबल लेवल पे दो डिग्री चार डिग्री टेम्परेचर बढ़ घट जाएगा ना, तो पूरी की पूरी स्पीशीज क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी इस वर्ल्ड से, ठीक है। हमारा एग्रीकल्चर पैटर्न बदा-, बदल जाएगा। खाओगे क्या आप लोग, खाओगे क्या? यहाँ पे आपके पास में कुछ प्रोड्यूस करने के लिए कुछ नहीं रहेगा ना, क्योंकि क्रॉप्स भी तो वल्नरेबल हो जाएगी ना फिर, क्योंकि Climate चेंज हुआ है। तो उस सेंस में global warming सिर्फ बर्फ पिघलने तक की कहानी नहीं है। global warming एक बड़ा संकट है, हमें इसके बारे में सोचना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाना चाहिए। अब देखो हमारे एंड पे हम यही कर सकते हैं, आप बोलोगे पेड़ लगाने से क्या होगा, लेकिन, अ, कहीं ना कहीं आप बैलेंस कर सकते हो ये जो हार्मफुल गैसेस दूसरी बढ़ रही है, ठीक है। आप, अ, उन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कम कर सकते हो जहां से ये गैसेस एमिट हो रही है। और भी तरह तरह के दुनिया भर के सॉल्यूशन अगर डिस्कस करने बैठेंगे तो दिन भर डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। तो पेसिमिस्ट साइड पे मैं आपको डराना नहीं चाह रहा हूं, लेकिन आपको ऑप्टिमिस्टिक साइड पे सोचना होगा ये कि किस तरह से इन चीजों को हम सुधार सकते हैं, किस तरह से हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हमारी मदर अर्थ को बचाने के लिए। I hope यहां तक मजा आया, आपको चीजें समझ में आई है, ठीक है। मजा आना, समझ में आना के अलावा यह है कि आप सोचने पे I am able to provoke you, ये मेरा ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। और अगर आप प्रोवोक कर पा रहे हैं, सोच पा रहे हैं, provoke your thoughts, provoke you मतलब यानी कि आप डंडा वंडा लेके निकल जाओ, आ, आ, कि आप अपने थॉट्स को कहीं ना कहीं उस लेवल तक ले जा पा रहे हैं, सोच पा रहे हैं चीजों को कि हाँ यार ये एक बड़ा इशू है। तो chapter पढ़ने का जो ऑब्जेक्टिव था वो सक्सेसफुल हुआ है। इसी के साथ हमारा chapter कंप्लीट होता है। अब जरा, अ, ये भी देख लो, फ्लड्स वगैरह, वाटर बॉर्न डिजीजेस, और उसके साथ साथ ये भी देख लो, थोड़ा मुस्कुराओ, chapter कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो हमने chapter पूरा कंप्लीट कर लिया, सारे टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ पढ़ लिए। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए। Next video से एक नया chapter स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.